हेलो welcome back guys, स्वागत है आपका डिफेंस रिसर्च ऑफिशियल सब्सिडी for stocks. So guys आज है 19 सितंबर 2022 और इस वीडियो में आज एक बार फिर से हम लोग डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी 50 बैंक बैंक निफ्टी के लेवल्स एंड टारगेट्स आने वाले ट्यूसडे सेशन में कैसे हो सकते हैं। इससे पहले आज हम लोग बात करेंगे आज का मार्केट कैसा गया। आज अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर हम लोगों को ग्रीन में मार्केट क्लोज होते हुए नजर आ रहा है। 17,540 पर मार्केट ओपन हुआ। कल मार्केट लास्ट जो हमारा क्लोज हुआ था वो था 17,530 पर। तो कल के मुकाबले यानी फ्राइडे के मुकाबले मार्केट हमारा 10 पॉइंट ऊपर खुला, जबकि एक्सपेक्टेशन थी कि मार्केट थोड़ा रेड में खुल सकता है, यानी कि थोड़ा बहुत गैप डाउन के साथ खुल सकता है। बट समहाउ हमारा मार्केट अच्छा ओपन हुआ और ओपनिंग के साथ ही हम लोगों ने आप लोगों को कुछ सपोर्ट्स एंड लेवल्स आपको दिए थे टेलीग्राम के ऊपर। जैसे कि निफ्टी का जो सपोर्ट था वो था 17,450 से लेकर के 475 का। निफ्टी ने इस सपोर्ट को तोड़ा हल्का सा, बट वो फर्स्ट 15 मिनट में ही हुआ जो कुछ भी हुआ था, because बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल होता है जब मार्केट ओपन होती है गैप डाउन से गैप अप से। सत्रह चार सौ उनतीस का लो बनाया, यानी कि यहाँ से थोड़ा सा नीचे गया और उसके बाद मार्केट में शार्प रिकवरी आया। इसके बाद बैंक निफ्टी की हम लोग बात करें तो बैंक निफ्टी में आज जो लो बनाया वो है चालीस हज़ार लगभग पाँच सौ नौ का, यानी कि हमने जो सपोर्ट निकाला था वो था चालीस चार सौ पच्चीस से लेके पाँच सौ पचास के बीच का। तो बैंक निफ्टी ने एग्जैक्ट सपोर्ट के रेंज से बैंक निफ्टी घूमा और एक ज़बरदस्त रिटर्न आज बैंक निफ्टी ने दिया अगेंस्ट द मार्केट ट्रेंड के हिसाब से। आज निफ्टी और बैंक निफ्टी ने आज हम लोगों को एक पॉजिटिव ट्रेंड हम लोगों को दिखाया। और निफ्टी का अगर हम लोग देखें तो निफ्टी ने जो है खुलते के साथ ही गिरावट लेने के बाद जो हाई बनाया वो था सत्रह हज़ार छः सौ सड़सठ का, यानी कि सप्लाई जोन आज क्या था मार्केट का, वो था सत्रह हज़ार सात सौ पचहत्तर से लेकर के सत्रह हज़ार आठ सौ का, सॉरी सत्रह हज़ार छः सौ पचहत्तर से लेकर सत्रह हज़ार सात सौ के रेंज का। ये एक बड़ा रजिस्टेंस का जोन मार्केट ने आज फेस किया और उसके बाद मार्केट बहुत नैरो रेंज के अंदर जाकर के ही आज फाइनली हम लोगों को क्लोजिंग देकर के गया। बट एक चीज़ अच्छी ये है कि मार्केट ने आज एटलीस्ट सत्रह हज़ार छः सौ के ऊपर हम लोगों को क्लोजिंग दिया है। अब मार्केट के अंदर तेज़ी क्यों आया, इसका एक बड़ा कारण है। अब देखिए लास्ट हमने जो फ्राइडे को वीडियो बनाया था इस हफ्ते के लिए, पूरे हफ्ते के लिए फ्राइडे को वीडियो आया था वीकली एनालिसिस कि इस हफ्ते के आपके सपोर्ट एंड टारगेट्स क्या हो सकते हैं निफ्टी के लिए। तो उसमें हम लोगों ने आपको पीसीआर रेशियो दिखाया था, निफ्टी का कितना दिखा रहा था 0.49 का। इसका मतलब निफ्टी ओवरसोल्ड जोन में जा चुका था। और आपसे बोला भी गया था कि अगर मार्केट ज़्यादा गिरावट लेता है मंडे ऑनवर्ड्स तो वो हमारे लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी साबित हो सकती है, क्योंकि मार्केट जो है ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ओवरसोल्ड है, 0.49 के आसपास का पीसीआर रेशियो है। और इसीलिए बैंक निफ्टी का जो टारगेट था वो हमारा था चालीस आठ सौ, इकतालीस हज़ार का और इकतालीस हज़ार दो सौ पचास का इस हफ्ते के लिए। तो बैंक निफ्टी ने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो है सेकंड टारगेट थर्ड टारगेट के पास बैंक निफ्टी गया, इकतालीस हज़ार एक सौ चौरासी के आसपास का आज बैंक निफ्टी का हाई है, यानी कि ऑलमोस्ट थर्ड टारगेट के पास चला गया था, थोड़े से मार्जिन से रह गया। और सपोर्ट जो था चालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास के सपोर्ट लिया, जहाँ पर ओपन का हमने लिया था। बाकी हमारा सपोर्ट इस हफ्ते का था चालीस दो सौ से लेकर चालीस हज़ार का बड़ा सपोर्ट था, क्योंकि एफ एन डेटा पर पुट राइटर्स बहुत ज़्यादा खड़े हुए थे। और इसके बाद निफ्टी के लिए हम लोगों ने डिसाइड किया था कि सत्रह दो सौ पचास से लेकर दो सौ का निफ्टी सपोर्ट लेगा इस हफ्ते में, और इस सपोर्ट के साथ ही निफ्टी रिवर्सल हम लोगों को दिखाएगा। तो रिवर्सल में जो फर्स्ट टारगेट रहेंगे आपके सत्रह छः सौ से लेकर के आठ सौ पचास के बीच के रहेंगे। तो वो निफ्टी ने एक्जैक्टली आपको सत्रह छः सौ के ऊपर क्लोजिंग दिया, यानी कि जैसे हम लोगों ने इस हफ्ते के लिए टारगेट्स एंड सपोर्ट निकाले थे उसको मार्केट ने एक्जैक्टली रिस्पॉन्ड किया, उसको सपोर्ट किया है। लेकिन अब सवाल ये आता है कि कल क्या हो सकता है। तो कल तो हमारा वीडियो आ नहीं पाया था, इसीलिए हम लोगों ने आपको टेलीग्राम पर अपडेट दे दिया था आज के लिए। और अब यहाँ पर हम लोग देखें तो हमारा मार्केट जो क्लोज हुआ है वो है सत्रह छः सौ के ऊपर। एटलीस्ट गिरते बाजार में पॉजिटिव क्लोजिंग हम लोग को मिल रहा है, इससे बेहतर और क्या हो सकता है। सेंसेक्स की अगर हम लोग बात करें, सेंसेक्स में 300 पॉइंट्स की तेज़ी के साथ बंद हुआ बाजार, और निफ्टी बैंक के अंदर देखा जाए तो चालीस नौ सौ के ऊपर एक बार फिर से हम लोग को क्लोजिंग मिला है, जो कि बहुत बढ़िया क्लोजिंग है। अब अमेरिकन मार्केट कहाँ पर ट्रेडिंग कर रहे हैं आज 19 तारीख को खुलते के साथ ही इनके बाजार में एक बड़ी गिरावट एक सौ सतासी पॉइंट्स की, और नैस्डैक के अंदर भी 73 पॉइंट्स की गिरावट है। और इसके बाद S and P five hundred index, यहाँ पर भी चौबीस पॉइंट्स की गिरावट है। अमेरिकन मार्केट अभी अर्ली सेशन में थोड़े से नेगेटिव है, बट उम्मीद है कि हमारे मार्केट के जो कलर्स हैं इसको देख करके इनके मार्केट जो है क्लोजिंग के टाइम पर ग्रीन में क्लोज हो जाए, ऐसा अभी फिलहाल हम लोग एक्सपेक्टेशन ला के बैठे हुए हैं। अब इसके बाद अमेरिकन मार्केट के बाद आते हैं हम लोग यूरोपियन मार्केट में। लंदन मार्केट के अंदर हल्की सी गिरावट है, पेरिस के अंदर हल्की सी नहीं बहुत ज़्यादा गिरावट है, बिकॉज परसेंटेज में देखा जाए तो सवा परसेंट की गिरावट है। फ्रैंकफर्ट डैक्स जर्मनी के अंदर आ, सिर्फ 56 पॉइंट की गिरावट है, इसके अंदर ठीक ठाक है, कुछ ज़्यादा गिरावट नहीं, बट यूरोपियन मार्केट हल्के से कमजोरी की हम लोग को फिलहाल इंडिकेशन दे रहे हैं। जापान की बात करी जाए, यहाँ भी सवा एक परसेंट की गिरावट है। हांगकांग की मार्केट में सवा एक परसेंट से एक परसेंट के बीच की गिरावट है। चाइनीज़ मार्केट ऑलमोस्ट फ्लैट के आसपास है, कुछ खास गिरावट नहीं है। तो पूरे सभी बाजार में अगर हम लोग देखें तो सिर्फ एक ही स्टॉक मार्केट है जो आउट परफॉर्म कर रहा है, और वो है निफ्टी सेंसेक्स, निफ्टी बैंक। और इंडियन स्टॉक मार्केट में जो आउट परफॉर्म कर रहा है वो है अदानी, और सेकंड अदानी का एक अंबुजा सीमेंट। इनके बीच में ज़बरदस्त रैली आया हुआ है। अदानी का जो सबसे भागा हुआ स्टॉक है उसका नाम है अदानी एंटरप्राइज, जो कि हम लोग लगातार पिछले आठ नौ महीने से लगातार अदानी ग्रुप में फोकस, जो हमने हमेशा आपसे कहा था कि अदानी एंटरप्राइज में फोकस रखना है, इसी स्टॉक के अंदर मल्टी बैगर रिटर्न आएगी। फोकस क्यों हो रहा था? क्योंकि अंबुजा सीमेंट और एसीसी सीमेंट का एक्विजिशन करने के बाद जो अदानी सीमेंट लिमिटेड जो कंपनी का इनकॉर्पोरेशन किया गया था, wholly owned subsidiary company Adani enterprise के अंडर में, उसका सारा बेनिफिट किसके अंदर में जाएगा? अदानी एंटरप्राइज के पास जाएगा। और अंबुजा सीमेंट और एसीसी के साथ आगे चल करके अदानी ग्रुप एक बड़ी प्रॉफिटेबल सीमेंट कंपनी बनाने वाला है और अल्ट्राटेक सीमेंट को भी पीछे ही कर देंगे आने वाले कुछ सालों के अंदर। तो फिलहाल यहाँ पर ये चल रहा है आपका ग्लोबल मार्केट और हमारी मार्केट का ट्रेंड। अब इसके बाद हम लोग देख लेते हैं एफ I S और डी एस का आज का कोर्स ऑफ एक्शन क्या। तो यहाँ सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं एफ I S ने क्या किया है। आज 19 सितंबर को एफ I S 312 करोड़ की खरीदारी करके गए हैं। तो एफ I S जो कल बेच करके गए थे फ्राइडे को, इससे पहले थर्सडे को बेचा, इससे पहले वेंसडे को बेचा, तो लगातार तीन दिन की बिकवाली के बाद आज हल्का फुल्का खरीदारी करके गए हैं। जितना बेचा था फ्राइडे के मार्केट में उसके लगभग साढ़े नौ परसेंट के आसपास आज ये लोग खरीदारी वापस करके गए हैं, जो कि एक अच्छी बात है।
एटलीस्ट ये लोग वापस खरीदारी करने आए। इसके बाद अगर हम लोग बात करें डीआईएस की, तो डीआईएस ने 19 सितंबर को ना के बराबर बिकवाली की 94 करोड़ की, और इससे पहले 36 करोड़ की। तो डीआईएस जो है बहुत हल्का फुल्का माल अभी बेच रहे हैं। और इसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ से जो हमारे डेरिवेटिव्स का डेटा है वो फ़िलहाल अभी यहाँ पर अपडेट हुआ नहीं है, जिसको हो सकता है थोड़ा समय लगेगा। इंडेक्स ऑप्शन का डेटा भी फ़िलहाल भी यहाँ पर अपडेट नहीं हुआ है। स्टॉक फ्यूचर्स का अगर हम लोग देखें तो वो भी सितंबर का अपडेट नहीं हुआ है, उन्नीस सितंबर का। तो ये डेटा हमारे लिए अपडेट हुआ नहीं है, इस वजह से इसको हम लोग रीड नहीं कर पाएंगे। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं पीसीआर रेशो चेक कर लेते हैं। निफ्टी का बाईस सितंबर का पीसीआर रेशो क्या इंडिकेशन देता है। तो बाईस सितंबर का जो पीसीआर रेशो है वो है आपका जीरो पॉइंट सेवन का। लास्ट मार्केट में कितना था, जीरो पॉइंट फोर नाइन का। आज पीसीआर रेशो बड़ा ज़रूर है बट अभी भी कंफर्टेबल जोन में है, क्योंकि जीरो पॉइंट सेवन फाइव से लेकर के जो कि कंफर्टेबल जोन होता है वन, इसके रेंज के एग्जैक्ट रेंज के अंदर आज हमारा पीसीआर रेशो देखने को मिल रहा है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर कॉल्स के अनवाइंडिंग ज़बरदस्त तरीके से देखने मिल रखी है। जिन्होंने भी कॉल शॉर्ट करके गए थे वो सभी लोग आज ट्रैप हुए हैं। और मोर देन हाफ सेशन अगर इन्होंने वेट भी किया होगा तो डेफिनेटली यहाँ पर प्रीमियम काफ़ी अच्छा खासा डिके हुआ होगा। बाकी पुट राइडिंग आज काफ़ी ज़बरदस्त हो रखी है। आप लोग देखेंगे तो बाहर से यहाँ पर पुट की साइड में काफ़ी अच्छे खासे बन के गए हैं। हमारा मार्केट जो है सपोर्ट अगर लेता है तो सत्रह पाँच सौ का अब हमारे लिए सपोर्ट कल के दिन रहेगा, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कॉल्स के अनवाइंडिंग या पुट की यहाँ पर फ्रेश पोजीशन बिल्टअप हो रही है। इसके बाद एक छोटा सा हम लोग को सपोर्ट मिलेगा कल के सेशन में, वो रहेगा सत्रह हज़ार छः सौ का, क्योंकि यहाँ पर लगभग चौदह लाख के आसपास पुट राइडिंग फ्रेश हुई है। इसके अलावा बाकी हमारे पास ऊपर देखा जाए तो कुछ खास रजिस्टेंस अभी बचा नहीं है, सिर्फ एक रजिस्टेंस यहाँ पर नज़र आता है बड़ा, और वो है सत्रह आठ सौ का। हालांकि यहाँ पर भी आपको अनवाइंडिंग देखने के लिए मिल रहा है। तो आज का जो डेटा यहाँ पर बन रहा है वो ठीक ठाक बन रहा है, बस ग्लोबल मार्केट से हम लोग को थोड़ा सा सपोर्ट अगर मिल जाता है तो हमारी मार्केट आपको एक बार फिर से एक दो दिन के अंदर आपको अठारह हज़ार के ऊपर चला जाएगा। अब इसके बाद टेक्निकल चार्ट पर जाने से पहले हम लोग देख लेते हैं कि टाटा मोटर्स यूएस के अंदर कैसा परफॉर्म कर रहा है। ठीक ठाक है, पॉजिटिव है। एचडीएफसी बैंक काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी है, आईसीआईसीआई बैंक पॉजिटिव है, विप्रो का शेयर भी पॉजिटिव है और इन्फोसिस का स्टॉक भी पॉजिटिव है। तो पांचों कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है फिलहाल अभी तक का, जिस हिसाब से यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं। इसके अलावा गूगल का शेयर एक सौ दो डॉलर के आसपास ट्रेडिंग कर रहा है। टेस्ला का स्टॉक जो है तीन सौ डॉलर के ऊपर होल्ड कर पा रहा है। माइक्रोसॉफ्ट का स्टॉक दो सौ चालीस डॉलर के आसपास आ चुका है। एप्पल का स्टॉक एक सौ पचास डॉलर के लेवल को किसी तरह होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। इसके बाद अमेजन का स्टॉक एक सौ चौबीस डॉलर के आसपास है। तो फिलहाल यहाँ पर सारे के सारे जो है लेवल्स को होल्ड करने के लिए फाइट करते नजर आ रहे हैं। इसके बाद हम लोग आते हैं तो यूएस के दस साल की जो बॉन्ड यील्ड है, इसके अंदर जो उछाल है वो हमारे लिए एक नेगेटिव इंडिकेशन है, जो कि बाजार की गिरावट का एक बड़ा कारण फिर से हो सकता है। क्योंकि साढ़े तीन परसेंट के आसपास की रिटर्न अगर आप देखेंगे तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आपको साढ़े तीन परसेंट की रिटर्न देता है, वो एक बैंक है। और यहाँ पर आपको बॉन्ड्स यील्ड आपको साढ़े तीन परसेंट की है, जो कि एक बहुत बड़ा चिंता का कारण है, रिसेशन का संकेत है। इसके बाद क्रूड ऑयल की बात करी जाए तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी खासा करेक्शन आया हुआ है, छः हज़ार सात सौ के आसपास है। और इसके बाद डाउ जोन्स यहाँ पर आप देखेंगे तो काफ़ी हद तक जो है इनके डाउ जोन्स रिकवर कर चुका है, माइनस फिफ्टी फोर पॉइंट्स की गिरावट रह गई है। आई होप कि यहाँ पर ये लोग रिकवर कर जाएँ। नैस्डैक के अंदर भी कुछ खास ज़्यादा गिरावट यहाँ पर बची नहीं है।
इसके बाद हम लोग आते हैं सीधा एसजीएक्स निफ्टी कहाँ पर ट्रेडिंग कर रहा है। एसजीएक्स निफ्टी अभी सत्रह हज़ार सात सौ के ऊपर ट्रेडिंग करता नजर आ रहा है। हमारा मार्केट सत्रह छः सौ बाईस के ऊपर क्लोजिंग लेकर के गया है। तो अगर एसजीएक्स निफ्टी सत्रह सात सौ के लेवल को कल ओपनिंग साढ़े आठ बजे तक होल्ड कर लेता है तो इसका मतलब हमारी जो ओपनिंग है कल अच्छी खासी ओपनिंग हो सकती है सत्रह हज़ार सात सौ के ऊपर। और ऐसा होता है तो हमारे लिए बाजार में इंट्राडे जो सपोर्ट रहेगा सत्रह पाँच सौ पचास से लेकर सात सौ छः सौ पच्चीस का एक बड़ा सपोर्ट मिल सकता है। अब यहाँ से हम लोग आते हैं तो चार्ट पर, चार्ट इसका हम लोग टेक्निकल देखते हैं, इसको हम लोग इग्नोर करते हैं। तो ये हम लोग आ चुके हैं टेक्निकल चार्ट पर। अब चार्ट पर आप देखेंगे तो बहुत कुछ यहाँ पर चेंज हुआ है। अगर हम देखेंगे चार्ट में तो चार्ट में आज यहाँ पर एक बुलिश हैमर कैंडल बनी है और ये जो कैंडल बनी है इसका जो विक है वो नीचे की साइड में बहुत ज़्यादा है। इसका मतलब जो लोअर प्राइस था उसका स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मार्केट ने किया है, लोअर प्राइस का स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मार्केट ने किया। और मार्केट जो है आज हम लोगों को प्रीवियस जो आपका रेड कैंडल के जो क्लोजिंग था ना उसके ऊपर क्लोजिंग हम लोगों को मिला है। इवन जो प्रीवियस जो कैंडल का जो विक था उसके ऊपर मार्केट जो है वापस से रिवर्सल ले पाया। ये ट्वेंटी डेमा है, ट्वेंटी डेमा के थोड़ा सा नीचे क्लोजिंग दे करके गया मार्केट, जो कि थोड़ा सा रेजिस्टेंस मार्केट के लिए रहेगा। इसके बाद ये आपका टेन डेमा है, टेन डेमा और ट्वेंटी डेमा के नीचे क्लोजिंग है, ये आपका फिफ्टी डेमा है और ये आपका बॉलिंगर बैंड है। तो फिफ्टी डेमा और बॉलिंगर बैंड एक दूसरे को नीचे से काट रहे थे और यहाँ से मार्केट में रिकवरी आना ये हमारे लिए एक अच्छा संकेत होता है ट्रेंड रिवर्सल के लिए। अब इसके बाद हम लोग आते हैं यहाँ से टेक्निकल इंडिकेटर्स। आरएसआई आप लोग देखेंगे तो आरएसआई में नीचे से एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है। स्टोकास्टिक आपका ऑलमोस्ट सपोर्ट पर आ चुका है ट्वेंटी के आसपास। इसके बाद एमएससीडी की बात करी जाए तो एमएससीडी जो है कर्वेचर के बिल्कुल फ्लैट हो चुका है। तो ये सारे इंडिकेटर हमारे सपोर्ट में है। इसके बाद एडीएक्स की बात करी जाए तो एडीएक्स में एक नेगेटिव क्रॉसओवर के बाद दोनों एक रेंज में फ्लैट कर्वेचर यहाँ पर रेड लाइन ने ले लिया है। सारे इंडिकेटर फिलहाल हम लोग को सजेस्ट कर रहे हैं कि मार्केट के अंदर बड़ी गिरावट इसके बाद और आनी नहीं चाहिए। यहाँ से अगर हम लोग वापस इसको 50 मिनट के चार्ट में कन्वर्ट करते हैं तो फर्स्ट कैंडल में गिरावट, गिरावट के बाद रिवर्सल, रिवर्सल के बाद मार्केट ने काफ़ी ज़्यादा बेयर्स ने कोशिश की थी, कॉल राइटर्स ने, कि इसको मार्केट को तोड़ा जाए, नीचे की तरफ लेकर के जाया जाए, बट मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट को तोड़ा नहीं। फिर से एक बार रिवर्सल आया, फिर उसके बाद सपोर्ट लिया, फिर रिवर्सल आया, फिर सपोर्ट लिया। तो बहुत नैरो रेंज के अंदर मार्केट जा करके क्लोज हुआ आज के दिन। अब कल के दिन हमारा क्या सिनेरियो रह सकता है, तो इसके लिए हम लोग आते हैं पूरा चार्ट को हम लोग थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। अब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि मार्केट ने जो लास्ट टाइम यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर संघर्ष किया था इसी रेंज के आसपास, यहीं पर मार्केट वापस हम लोग क्लोजिंग देकर के गया जो कि सत्रह हज़ार छः सौ का लेवल है। तो सत्रह हज़ार छः सौ का लेवल और सत्रह हज़ार सात सौ आठ का, सत्रह हज़ार आठ सौ का लेवल, ये हमारे लिए एक रेंज बन जाएगी मार्केट के लिए। तो अब हम लोगों को करना क्या है, अभी हम लोग मान करके चल रहे हैं कि हमारा जो मार्केट है कल अगर ओपन होता है सत्रह हज़ार छः सौ पचास से लेकर के छः सौ नब्बे के बीच में। तो ये हमारे लिए इसको हम लोग बोलेंगे कि बहुत अच्छी ओपनिंग है और इस ओपनिंग में हम लोग रिवर्सल के लिए ही प्ले करेंगे। ऐसे में हमारा मार्केट का जो एक बड़ा सपोर्ट बनेगा, अगर सपोर्ट के आसपास मार्केट आता है तो वहाँ से हम लोग खरीदारी करेंगे। सपोर्ट की जो रेंज रहेगी वो आपका रहेगा सत्रह पाँच सौ पचास से लेकर के पाँच सौ पच्चीस का। इस रेंज में अगर मार्केट आपको मिलता है, खुलने के बाद अगर गिरावट होती है या फिर खुलने के बाद तेज़ी की बनाने के बाद मार्केट जो है एक रेजिस्टेंस फेस करता है, रेजिस्टेंस में सप्लाई जोन कहाँ से आ सकता है, सत्रह हज़ार सात सौ चालीस से लेकर के सात सौ पचहत्तर, ये हमारा सप्लाई जोन रहेगा। अगर खुलते के साथ ही मार्केट इसके आसपास जाता है तो हम लोग एक छोटा सा एसएल लगाएंगे और वो हमारा जो एसएल रहेगा सत्रह हज़ार सात सौ नब्बे का रहेगा, क्योंकि सत्रह सात सौ नब्बे के ऊपर निकलने पर बाजार हमारा सत्रह आठ सौ के एक नई रेंज में चला जाएगा और वहाँ से फिर बाजार को नीचे की तरफ देखना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो अगर मार्केट यहाँ खुलता है, खुलते के साथ ही ऊपर जाता है इस रेंज के आसपास, तो हम लोग ये वाला एसएल लगा करके हम लोग वापस बेचेंगे निफ्टी को। और अगर मार्केट खुलने के बाद सपोज इस रेंज के आसपास आता है, यहाँ से हम लोग एक छोटा सा एसएल लगाएंगे और वो जो एसएल हमारा रहेगा सत्रह हज़ार चार सौ पचहत्तर से लेकर के चार सौ पचास का आप यहाँ पर एसएल लगाएंगे। यानी कि हम लोग यहाँ से पचहत्तर से सौ पॉइंट्स का एसएल लेकर के चलेंगे, क्योंकि रिवर्सल भी जो है आजकल आप लोगों को वन रेशो वन के आसपास या फिर उससे ज़्यादा का आपको रिवर्सल मिल रहा है। एक्सपेक्टेशन क्या है? एक्सपेक्टेशन फिलहाल हम लोगों को वापस ट्रेंड रिवर्सल की है, because bullish hammer candle आपको डेली चार्ट पर बनती हुई नजर आ रही है, जिसका सिंपल इंडिकेशन होता है कि मार्केट आपका रिवर्सल के लिए तैयार हो रहा है, because लोअर प्राइस का स्मॉल स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन मार्केट ने आपका किया है। सो ये है आपका कल का लेवल्स एंड टारगेट्स, कहाँ पर हम लोग को सेल करना है, कहाँ पर हम लोग को बाय की तरफ देखना है। इसके अलावा फर्दर अगर कोई भी चेंज होता है लेवल्स एंड टारगेट्स में तो हम लोग आपके साथ टेलीग्राम के द्वारा शेयर करते रहेंगे। सो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बैंक निफ्टी के लिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for listening, have a nice day.